नमस्कार मैं रवीश कुमार दिल्ली विश्य विद्याले का एक कॉलेज है रामजस 1917 में राजकेदार नाथ जी ने रामजस कॉलेज की स्थापना की थी इस साल इस कॉलेज के सौ साल पूरे हो गए उस वक्त हमारे पुरवजो ने आजाद भारत का नारा लगाना शुरू कर दिया था हमें चाहिए आजादी वाला आजकल का नारा तो नहीं था मगर उस वक्त के हर नारे का यही मतलब होता था कि हमें चाहिए आजादी अब तो हमें चाहिए आजादी के नारे के पक्ष और विपक्ष में कई तरह के नारे हो गए हैं जो वहाँ नहीं बोला जा सका, क्या वो यहाँ बोला जा सकता है कोशिश करते हैं, प्राइम टाइम को रामजस कॉलेज में बदल देते हैं आप से गुजारिश है कि चंद मिन्टों के लिए रामजस कॉलेज का चात्र बन जाईए ऐसा वैसा कॉलेज नहीं है, एलिट महौल के बीच खाटी मिज़ाज वाला कॉलेज है, एतिहासिक कॉलेज है इस कॉलेज की इमारत रामजस कॉलेज के नाम से पहचानी जाती है कि दिवारें, विचारों और अधिकारों के बारे में कितना कुछ खुल कर कहती होंगी कॉलेज ने अपनी वेबसाइट पर लिखा है कि हम समगर शिक्षा में यकीन रखते हैं जो पढ़ाई और कोशल में बेहतरी से भी आगे ले जाए हमारा दर्शन है कि छात्र का बौधिक, रचनात्मक, सांस्कृतिक, सामाजिक और राजनितिक छात्र अकादमिक और प्रशासनिक अनुशासन से आगे जाकर खुद की तलाश कर सके इसके लिए यहां हर व्यक्ति को प्रुटसाहित किया जाता है कमाल का कॉलेज होगा जो लिखता है कि प्रशासनिक और अकादमिक अनुशासन से आगे जाकर अपने व्यक्तित्व का विकास छात्र करे कॉलेज की प्रस्तावना की इसी भावना के तहत 21 फरवरी और 22 फरवरी को सेमिनार का आयोजन किया गया भावना क्या थी छात्रे एक्सप्लोर करेंगे आपको सेमिनार का पोस्टर दिखाता हूँ Culture of Protest, A Seminar Exploring Representation of Descent हिंदी में कहा जाएगा एहसामती की संस्कृती एहसामती के प्रतिनिधित्व की तलाश पर एक सेमिनार यानि एहसामतियां किन-किन रूपों में हमारे आसपास है आदिवासी इलाकों में उनके हक की लड़ाई की संस्कृती कुछ और होती है उसी तरह बैंगलूरू की कपड़ा मिलो से जब बाहर आकर औरतें विरोध करती है तो एक नई संस्कृती बनती है इस तरह से अलग-अलग विरोध की संस्कृती बनती चली जाती है इसी पर सेमिनार था, सोशल मीडिया पर वायरल और हैस्टेक के जरिये विरोध की जो नई संस्कृती स्थापित हुई है उस पर बात होने वाली थी गाली देने वालों के मामले में पर भी बात होने वाली थी हमने काफी प्रगती की है पहले बोल कर गाली देते थे अब लिग कर भी दे रहे हैं समलेंगी कधिकारों के लिए लड़ने वालों को अपनी विरोत की संस्कृती है उनकी, अलग-अलग मसलें हैं और चुनोतियां हैं उनकी, इस पर आप विक्रमादित्यों को सुनते तो कितना कुछ जान पाते, सुमंगला दामोदरन को आप अगर कविता और नाटकों के जरिय विरोत की संस्कृती पर बोलते सुनते, पुराने गितों को गाते सुनते तो इस एक सेमिनार के बारे में, इस एक सेमिनार से मैं आपको कह सकता हूँ कि टीवी पर चलने वाले तमाम फटीचर कारक्रमों से कहीं जादा आप बहतर होते, छात्र सुनकर, पहले से बहतर महसू सवाल सिलेबस से बाहर का आगया, बिना हमारी टिपणी के आप इन मंजरों को सुनिये, देखिये, हो सकता है कि तस्वीर का कोई दूसरा पक्ष भी हो, जो हम दिखाने जा रहे हैं, उसके अलावा जो हमारे पास नहीं है अज़ एक आगया जाखिए एक आगया जाखिए एक आगया जागया है करती है लेय खुक्रिपश सेफियरे भुद आप योगा हुचक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक्षक रची अपना हमने तेका खाया जब लुए के अच्टी क्या मुआ लुए टो अच्टी, के अच्छी का वेस्ता है थाँ पोर्ण सा अच्टी, क्या मुआ है ज हम अच्टपाइबो बाता है गुर्णाट। अच्छा आपको बहुत ज्यादा समझ है यहां नहीं जाए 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 हम क्यों बहुत जोगें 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 मैं जाए जोगें जाए जाए एंज डेल तो आपने ये तस्वीरें देखी, कॉन्फरेंस रूम के भीतर, जो लड़के लड़कियां किस तरह से पहुंचे, घीर गये, इसकी लंबी और भयावा कहानी है, दोनों तरफ से, मैं वैसे भी घटना के सभी पहलू की रिपोर्टिंग नहीं कर रहा, बलकि कुछ महतुपून पहलूओं को यहां रख रहा हूँ, जो मीडिया में, जिनके बारे में रिपोर्ट हुई है, हो सकता है, कुछ चूख हो जाए, कुछ बाते रह जाए, बहराल इतना आसान नहीं है कि चात्रों को खुल कर मीडिया के सामने आना उनके लिए फिर भी कईर चात्र सामने आये हैं, उन्हें पता है कि बाद में जब वे अकेले पुलिस थाने बुलाये जाएंगे, तो उनके साथ क्या क्या होगा, रांजस के चात्रे ने बताया कि अपने ही कॉलेज से पुलिस की तरह उन्हें निकाल कर ले गई और जिन पर शक्त था कि वे मारने वालों में शामिल हैं बाहर खड़े होकर हस रहे थे मजाग उड़ा रहे थे क्या इस मौके पर पुलिस बहतर तरीके से मैनेज कर सकती थी कई चात्र चात्राओं का आरोप है कि पुलिस ने ABBP के अखिल भारतिय विद्यार्थी परिशत के सदस्यों को उतपात मचाने की खुली चूट दी ABBP के चात्र कहते हैं कि उन पर भी हमले किये गए चात्रों पर लाठी चार्ज की गई पुलिस की तरफ से लड़तियों के साथ पुलिस कर्मियों ने बदसुलुकी की ये सब आरोप लगे हैं Times of India ने लिखा है कि मौरिस नगा ठाने के बाहर कई पुलिस वाले ऐसे थे जिनकी वर्दी पर नेम प्लेट तक नहीं था चात्रों और पत्रकारों को पीटा गया पुलिस ने एक website की एक महिला पत्रकार को भी बचाया है और पुलिस पर पत्रकारों के पिटने के भी आरोप लगे हैं फुलिस ने पीटा 25 लोगों की मेडिकल हुई है जिनी चोट आई है छेसाथ पुलिस करनी भी है मगर जदातर छातर छातराये हैं प्रोफेसर है एक महला शिक्षिका को भी मारा गया है इन सब बातों को लेकर छातरों और शिक्षिकों ने दिल्ली पुलिस के मुख्याले के सा करवाई होगी जांच करने का काम क्राइम ब्रांच को सौपा गया है कि इस महाल में एबी वीपी के जो गुंडे हैं और पुलीस में कोई फरक नहीं था तरफ हम गुंडों से भाग रहे थे और दूसरी तरफ पुलीस वाले सिर्फ देख रहे थे कोई किसी तरह की मदद नहीं कर रहे हैं हमारे कॉलीग है प्रशांति टक्रवर्ती उनका उनको स्काफ से उनका गलाग उटने की कोशिश की जा रही थी पुलीस वाले बिलकुल वहाँ पर खड़े थे और कुछ नहीं कर रहे थे हम चाहेंगे कि आप हमारी इंवेस्टिगेशन में कोपरेट करें और आप अपना जितने लोग कंप्लेंट्स हर एक कंप्लेंट पे अलग-अलग एफ आयार का प्रावधान नहीं है प्रावधान यह है कि ए घटना घटती है तो हम उस पे आपकी बात पूरी सुनेंगे हमारी पूरी साहता दीती है सर पुलीस इंवेस्टिगेशन तो तब शुरू होगी ना जब एफ आई आर पहले दर्ज होगी आप एफ आई आर ही नहीं दर्ज कर रहे हैं इस सिंपल सी डिमांड का जो रिजल्टेंट हुआ वो यह हुआ कि हम पे लाटी चार्ज बूटल ल जोहार लगा रहे हैं भीर की जाच कभी नतीजे पे नहीं पहुंचती नारों से भटका दिया जाता है ये बीबीपी और बामपंती संगठनों ने पुलिस को अरजी दी है दोनों ने अपने अपने विरोध प्रदर्शन किये हैं दिल्ली है तो इतना कुछ हो भी गया प्रोफेसर का उसके खिलाब कुछ भी नहीं हुआ निवेदेता मेनन ऐसा क्या बोल देती ही कि जिससे भारतिय गणतंत्र की बुनियाद ही हिल जाती है क्या हम इतना कमजोर हो गए और कब से इतना कमजोर हो अब आप दोनों पक्षों को सुन लिजे ए बीवीपी को भी और आप छात्रों को भी वह इस घटना के बारे में किस तरह से बता रहे हैं रामजा स्कॉलेट छात्र संग ने भी इस सेमिनार का विरोत किया है हम लोग जैसे पहुंचे हैं वहाँ पर गेट के तरफ हम लोग खड़े हैं तो पीछे से एक अखिल भारतिय विध्यारती परिश चैसे मेरे साथ इंगलिश विभाग के प्रफेसर थे प्रफेसर प्रफेसर प्रशांतो मखरी प्रशांतो उनको इतना बृटली माना गया मुझे बाल पकड़ कर गिराया गया और मुझे लात-लात मारी गई और डिल्ली पुलिस वहां पर खड़ी-खडी उनको रोकने काम करें कि हम लोग जब मार्च के थूरू अभी हाँ अने कि कोशिश की ए हम पर पथर फैके गए हैं थे फैकि गई यह मैं जूट्फर पथरबाजी नहीं हो विल्टा उन्लोगों ने बहुत बहुत जादा बड़ा एक्जिस्टेंशल सिचुएशन है हम मैं वहां खड़ा हूं मैंने देखा कि एक और बाइस साल का लड़का जो मेरे जितना है वो दूसरी तरफ खड़ा है और मुझे जानता नहीं पर मुझे मार रहा है वो उसके अंदर आज उमर खारी और कल स करें तो वहां पर फिर उन जब मीटिंग हुई तो वहां पर कहरें कि नहीं यह तो आएगा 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 तो इसको देखते हुए हमने वो प्रोग्राम कैंसल करवा दिया प्रिंसिपर संने खुद आगे कहा अराउंड 11.30 तो तक वो कैंसल हो गया था फिर एराउंड 1. 11.30 के करीब जो जितने भी यहां पर स्टुदेंट्स कॉन्फरेंट्स होल के उपर जमा थे या उनकी सपोर्ट में थे उन्होंने अपनी एक रेली निकाली वही जो जो जे एन्यू में नारे लगे थे वही हमारे कोलीज के इंदर नारे लगाए गया है कि हमें चाहिए आज लोगनेरिंग कर रहे हैं मुझे बोलने नहीं दे रहे हैं या फिर मेरे उपर पत्थर मान रहे हैं वाइलेंस किसी भी चीज़ का आंसर नहीं होता है डिबेट और डिसकॉशन आंसर होता हरी चीज़ का आपको खुद तै करना होगा कि किसका जवाब जादा मासूम है प्यारा है स्वीट है और क्यूट है यही समझने की एक चीज़ है भीड और हला हो जाने के बाद आपको पता नहीं चलता कि किसने क्या किया मूल सवाल से सब भटक जाते हैं और फिर बात जेन्यू पर पहुं आने वालों को उल्जा दिया जाता है सिर्फ नारे सुनाई देते हैं मारने वालों को इन नारों के सहरे बचाने की कोशिशें नजर आती हैं जेन्यू का जिक्र हुआ है तो लगे हाथ बता देते हैं पिछले साल फरवरी की घटना थी कितना बवाल हुआ था सारा काम छोड कर मीडिया और राजनितिक दल आपस में भिड़ गया है जिस मुद्दे को लेकर अभी और इसी वक्त फैसला हो रहा था वो अब कहा है पूछिए तो आरोप क्या था आरोप था कि भारत विरोधी नारे लगाए गये जेनियूम बसंत बिहार ठाने में मामला दर्ज हुआ दिल्ली पुलिस इन मामलों में आज तक आरोप पत्र दाखिल नहीं कर पाई है तो क्या ये मामला सिर्फ मीडिया की रातों के लिए ही संवेदन शीन थ लिए था कि आप तक्तियों तरकों से सोचना छोड़ दीजिये भावनाओं के उबाल में बह जाएए और एक तरफ आप थैसला की पिर कुछ महीने बाद इसी तरह का टॉपिक किसी और जगा पर उठता है उठाया जाता है उस बहस में उसी जेनियूम की घटना का नाम लिय जाता है एवी बीपी को इस बात को लेकर जोरदार प्रदशन करना चाहिए कि एक साल हो गए देश द्रोह के मामले में आरोप पत्रदायर क्यों नहीं हुआ आईसा को भी करना चाहिए क्या हम देश द्रोह के मामले में इतने धीले हो सकते हैं क्या सारी राष्ट भक्ति सिर What the Nation Really Needs to Know है, 243 रुपए की किताब Harper Collins ने चापी है। व्यापम घोटाले में MBBS की पढ़ाई कर रहे हैं, 634 चात्रों का एडमिशन कैंसिल कर दिया गया। सुप्रीम कोट ने किया, इनकी जिंदगी एक तरह से बरबाद हुआ। क्योंकि या, क्योंकि इन चात्रों ने भी सिस्टम का फाइदा उठाया, गलत तरीके से एडमिशन लिया या एडमिशन लेने में किसी की मदद की। सिस्टम से जुड़े लोगों ने इन चात्रों के जरीए करोडों कमाई। क्या आपने किसी भी दल के चातर संगठन को 634 मेडिकल चातरों को शिकार बनाने वाले सिस्टम के खिलाब भारत माता की जय या लाल सलाम लाल सलाम के नारे लगाते देखा है रोजगार के सवाल पर किसी को आग उगलते देखा है प्राइम टाइम में आप जो स्क्रीन पर इमारत देख रहे हैं उसका जो हिस्सा देख रहे हैं वो रामजस कॉलेज की इमारत है पहला भाशन उमर खालिद का सुनवाता हूँ उमर खालिद बेल पर है एक साल से आरोप पत्र नहीं बना है ना ही ट्राइल हुआ है तो क्या आप उसे सजा याफता मान सकते हैं उमर खालिद बस्तर में आदिवासियों के विरोध प्रदर्शन पर पिएजडी कर रहे है वहां रामजस कॉलेज में बोलने नहीं दिया गया चुकि अब यहां कॉलेज बन गया है तो उन्हें सुनाते हैं कि अगर मौका मिलता तो वो क्या बोलते और इससे आपका क्या बिगड़ जाता जब हम आदिवासी इलाकों में जो यूद चल रहे हैं जो उसकी बात करते हैं एक इत्यास का छातर होने के बतर यह यूद बहुत पुराना है यह यूद कुछ ऐसा नहीं है जो पिछले कुछ सालों में शुरू हुआ इस सरकार से शुरू हुआ या पिछली सरकार से शुरू हुआ अगर आप देखें जब से अंग्रेज आये हैं जब से इस यूद को अलग-अलग तरीकों से लड़ा जा रहा है और आज जब हम आदिवासी विशे में बात करते हैं अगर आप सरकार के रिपोर्ट्स को देखें तो वो हमेशा इसको एक मावादी समस्या, नकसल समस्या के बतौर वो ट्रे करना चाता है अगर आदिवासी विद्रो को देखें तो जब से मावादी पार्टी बनी नहीं, उसके पुराना है ये विद्रो तो इस विद्रो को हम कैसे समझेंगे अगर आप, as a historian, when I look at the archive अंग्रेज इस इस इलाके को, आदिवासी लोगों को एक तरीके से देखते थे इन 200 सालों में बहुत कुछ बदला है लेकिन अगर आज भी आप बहुत सारे counter-insurgency manuals और counter-insurgency dispatches उठा के देखें तो इसी किसम से, इसी stereotype से उन आदिवासी इलाकों को देखा जाता है मुझे आद है, 2012 में इंडियन एक्सप्रेस में एक रिपोर्ट आया था कि जिस इलाके में हम जा रहे हैं, वहां इंसानों के बारा सिंग लगे वे हैं और यह CRPF बोल रहा है तो यह stereotype इस तरीके से देखना यह सब को जारी रहा है एक कोशिश है जो कुछ बस्तर में हो रहा है उसको बस्तर तक अंदर ही रखा जाए एक कोशिश है कि जो कुछ आदिवासी के गाउंगों को जलाना वहां परजी इंकाउंटर की रिपोर्ट जो एने चार्सी तक ने रेक्रिगनाईज की है मास रेप जो हुए हैं इन सब चीजों को बाहर ना आने दिया जाए इसलिए आजादिवासी हों के साथ-साथ यह जो काउंटर इंसेजन्सी का एक हाईडरा हिडिडिटनेस है वह कुछ बहुत सारे लोगों पर बढ़ गया है वहां जर्नलिस्स पर हमला किया जा रहा है वहां पत्रकारों पर हमला किया जा रहा है कुछ बुरे लोग हैं कुछ आतंगवादी हैं जो हमारे देश का इंटेग्रिटी और सौवर्निटी पे वह खत्रा है और उनके चलते हैं यह पूरा कॉन्फिक्ट हुआ है तो हमको पुलिस को भेज के पैरा मिलिटरी को भेज के आर्मी को भेज के पूरी तरीकी से खतम कर द सब्सक्ते यह पूरा कॉन्फिक्ट हुआ है और सरकार को एक सिंक्रोनाइज रपरोज रखना चाहिए कि वहाँ डेवलेप्मेंट भी लेकर जाना चाहिए और साथ-साथ वहाँ पुलिक ऑपरेशन भी करने चाहिए